आरपीफ ठाना नागपूर में मनसुनिक आरपीफ नागपूर के माध्यम से पिछले तीन दिन से शिकायत प्राप्त हो री थी की नागपूर स्टेशन से गुजरने वाली ट्रेन ओर ट्वाइलिक में नल मिसिंग होने की कारण ट्रेन के कोच से पानी निकल जाता है और रियात्री शिकायत करते हैं इस शिकायत पर दिनांग साथ जन्वरी 2022 को आशुतोष पांडे वरिष्ट मंदल सुरक्षा आयुकति नागपूर मोहदे की निरदेशा नुसार आरेल मीना निरिक्षक आरपीफ थाना नागपूर के मार्ग निरदेशन में संदिग्द की सुरागरसी के लिए एक टीम कगठन किया गया उक्ति टीम सदसे सउनी सीता राम जाट, सउनी रामनिवास यादव, आरकशक मुनेज गौतम, आरकशक अजे सिंग, आरकशक निरज कुमार, आरकशक जितेंदर मौर्या, आरकशक नवीन कुमार को नागपूर इस्टेशन पर प्रतिएक प्रेन के प्रतिएक कोच पर खाई दिया जो रेलवे कोच के ट्वाइलिट से नल निकाल कर चूरी कर रहा था जिसको आरकशक मुनेश गोतम ने रंगे हाथ पकड़ कर चेक करने पर उसके पास दस नग रेलवे के नल मिले जिसको अगरिम कारभाई के लिए सउनी रामनिवास यादव की समक्ष पेश करने उसने अपना नाम सिकंदा जाहित खान उम्र 35 वर्ष पता हंसापूरी अंसान नगर नाकपूर बताया जिसके ताबा से जबती पंच नाम के तहत कुल दस नग अलग अलग तरह की रेलवे के लोहे के पानी के नल कीमत अंदाजन 6,000 रुपे को जब्त करके मैं मुद्देमा आरुपी को कबसा और हिरासत आरपीयफ लेकर आरपीयफ ठाना नाखपूर में आए और आरुपी से पूश्ताच में उसने इससे पहले वी नाकपूर स्टेशन से विबन ट्रेनों के ट्वैलेट से पानी के नल चोरी करके बाजार में एक दुकान माली को बेचना बताया country ह निशान देही पर चंदर शेकर वेस्ट पेपर मर्चेंड हंसपूरी गांधी बाग महात्मा फूले बाजा नाकपुर में उपस्तित होकर दुकान पर बैठे वैक्ती से नाम पता पूछने पर उसने अपना नाम सूरी शेकर उर्फ पिंकु रमेश चंदर गुपता उम्र वर के पानी के नल कीमत अंदाजन 5,700 रुपे पेश किये जिसको जब्त करके मैं मुद्देमाल आरुपी को कबजा और हिरासत आर्पिएफ लेकर आर्पिएफ थाना नाकपुर में आएं और दोनों आरुपियों से पूस्ताच करने पर रेल संपत्ति की चोरी करके अवैद 2022 कलम 3ARP Act 147 रेल अधिनियम के तहत मामला पंजिकरत करके इस समय आठ बजे दोनों आरुपियों को गरफतार किया गया मामले के जाच सवनी राम निवास यादब द्वारा जारी है